BJP इस वक्त केजरीवाल पर प्रेस, केजरीवाल सरकार पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है। आइए आपको सीधे लेकर चलते हैं।
मैं बिल्कुल स्पष्ट दिल्ली के एलजी को जो बातें कही गई हैं उसका सारांश में रख के इस प्रेस वार्ता को आगे बढ़ाऊंगा। आरटीआई एक्ट 2005 में आया और आरटीआई एक्ट का जो आत्मा थी वो ये थी कि जनता जो है वो जनार्दन है, उसे ये जानने का हक है कि कोई भी सरकार या पब्लिक बॉडी किस तरह से कार्य कर रही है, पारदर्शिता क्या है और चुनी हुई सरकारों की जवाबदेही तय होती है। ये जो पत्र है चीफ सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर का, इसमें बिल्कुल स्पष्ट लिखा हुआ है एक एक मंत्रालय जो दिल्ली सरकार के तत्वाधान में कार्य कर रहा है, हम उजागर कर चुके हैं किस तरह से एक्साइज डिपार्टमेंट में एक्यूज नंबर वन मनीष sisodia घोटाला करते हैं। हमने दिखाया ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में जो लो फ्लोर बसेस आनी थी उसके टेंडर में घोटाला होता है। पीडब्ल्यूडी अगर बच्चों की पढ़ाई के लिए क्लासरूम बनाता है तो टॉयलेट को भी क्लासरूम में गिन लेता है। जनता जवाब मांगने जाती है और अरविंद केजरीवाल की सरकार की जिम्मेदारी है कि वो जवाब दे। वो क्या करती है मैं आपको दर्शाता हूं। सबसे पहले रेवेन्यू डिपार्टमेंट की बात कर लेते हैं। रेवेन्यू डिपार्टमेंट में पहले तो अरविंद केजरीवाल की सरकार कोई जवाब नहीं देती है और जब हमारे यहां राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट में एक व्यवस्था बनी है, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, स्टेट की इंफॉर्मेशन कमीशन है, वो जवाब मांगती है तो 60% मामले ऐसे हैं जहां पे इनके जो स्पेशली डेजिग्नेटेड इंफॉर्मेशन ऑफिसर्स हैं वो उपस्थित ही नहीं होते। Now I must make it very clear that under the Right to Information Act of 2005, which calls for transparency as well as accountability, every government and every state body is obligated to have information officers.
who are to be trained as well as I read from the Act section 26 और एक लाइन पढ़ूंगा जो सारांश बताएगा।
तो बीजेपी आरोप लगा रही है केजरीवाल पर कि वो ईमानदार नहीं, भ्रष्ट हैं, उनकी सरकार पर भ्रष्टाचार के आरोप लगा रही है।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।